नमस्कार दोस्तों, मैं Dr. Pranjali आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों आज हम बात करेंगे homeopathy की एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मेडिसिन। आपने मेरे बहुत सारे वीडियोस में उसके बारे में आप सुना होगा, carbo veg के बारे में। दोस्तों carbo veg एक बहुत ही अच्छी मेडिसिन है जो हमारे शरीर के मल्टीपल ऑर्गन पे एक्ट करती है। आज हम बात करेंगे carbo veg के किस किस सिम्टम्स पे आप इसका प्रयोग कर सकते हैं, किस पोटेंसी को यूज़ करना चाहिए जो बेस्ट पोटेंसी है, जो बहुत अच्छा काम करती है, और कितने लंबे समय तक आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। इस सारी चीज़ों के बारे में आज हम इस वीडियो में जानेंगे। तो दोस्तों ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, अब इसको अंत तक ज़रूर देखें और मेरे साथ बने रहें दोस्तों। तो चलिए शुरू करते हैं। चलिए दोस्तों बात करते हैं carbo veg के बारे में। दोस्तों carbo veg एक वेजिटेबल किंगडम की मेडिसिन है जिसको डॉक्टर हैनीमन ने प्रूव किया था। ये दोस्तों एक तरह का वुड चारकोल यानी कि कोयले से प्रिपेयर की गई मेडिसिन है। अगर मैं सुटेबिलिटी की बात करूं कि किन लोगों पे ये बहुत अच्छी काम करती है, स्पेशली तो ये ओल्ड एज ग्रुप पे बहुत अच्छी काम करती है, बट आप इसको अगर आपके सिम्टम्स सिमिलर हो रहे हैं तो यंग एज में भी उतनी ही अच्छी तरह से काम करती है अगर आपके लक्षण उससे बहुत ज़्यादा सिमिलर देखने को मिलते हैं। दोस्तों ये एक chronic long and deep acting antipsoric medicine है। तो अगर आ, इसका आप प्रयोग कर रहे हैं तो ये आपके शरीर में बहुत लंबे समय तक रुकती है। तो इसका हमें ये ध्यान रखना है कि हमें बहुत प्रोलॉन्ग इसका प्रयोग नहीं करना होता है क्योंकि ये आपके शरीर में लंबे समय तक रुक सकती है। अगर इसका प्रयोग आप कर रहे हैं तो कोई डॉक्टर के एक्सपर्ट से ही बहुत लंबे समय तक लें, अन्यथा इसका प्रयोग बहुत लंबा ना करें। अब बात करते हैं कि ये किन किन स्टेज में बहुत अच्छा काम करती है। दोस्तों इवन बोला जाता है कि carbo veg ऐसी परिस्थिति में भी काम करती है कि जब पेशेंट मरणासन्न कंडीशन में हो, जब उसका शरीर बिल्कुल ठंडा पड़ रहा हो, हाथ पैर ठंडे पड़ गए हो, मुंह से आवाज़ नहीं निकल रही हो, बिल्कुल ड्राई और कोल्ड टंग हो गई हो, उस स्थिति में भी ये बहुत सारे लोगों को उनकी ज़िंदगी में सेव करने के लिए काम आया है। तो आप carbo veg उस वर्स्ट सिचुएशन में भी प्रयोग कर सकते हैं। आपने सुना होगा पिछले साल जब कोविड सिचुएशन थी carbo veg का प्रयोग किया गया था और ये बहुत ही अच्छा रिस्पॉन्ड गई थी उन पेशेंट्स में जिनकी कंडीशन बहुत ज़्यादा ख़राब हो रही थी कोविड सिचुएशन में, और इसने बहुत सारे लोगों को कोप अप करके उनको सर्वाइव कराया था। अगर मैं इसके सिम्टम्स के बारे में बात करूं तो दोस्तों ये लाइक मल्टीपल इशू पे काम करती है, बट जिसका एक्शन बहुत अच्छा एक्शन इसके डाइजेस्टिव पार्ट पे देखा गया है। गैसियस कंडीशन में ये बहुत अच्छा काम करती है। मैं सिम्टोमेटिकली आपको स्टेप बाय स्टेप बताना शुरू करती हूँ ताकि आप लोग को सिम्टम्स समझ में आए और आप इजीली इस मेडिसिन का चयन कर सकें। दोस्तों सबसे पहले हम बात करेंगे इसके गैस्ट्रिक सिम्टम में, तो स्टमक के सिम्टम्स के बारे में बात करें क्योंकि इसका सबसे अच्छा एक्शन इसी पर्टिकुलर रीजन्स पे होता है। तो दोस्तों अगर आपको भी कोई भी हल्का भी फूड ईजिली डाइजेस्ट नहीं होता, आपका डाइजेशन बहुत ज़्यादा कमज़ोर है और खाना खाते ही आपको बहुत ज़्यादा पेट फूलने लग जाता है, गैस बनने लग जाती है, और स्पेशली जो गैस के एक्यूमुलेट होने का एरिया है वो अपर एपिगैस्ट्रिक रीजन जिसे बोलते हैं, ऊपर के साइड के पेट पे आपको बहुत ज़्यादा गैस बंधी सी लगती हो, ऐसा सेंसेशन लगता हो कि जैसा आपका पेट गैस की वजह से बिल्कुल बस्ट कर जाएगा, फट जाएगा, carbo veg carbo veg is one of the best medicine for it. इसको हम नाइस ट्रायोज की तरह भी यूज़ करते हैं। तीन बेस्ट मेडिसिन मानी गई हैं जो गैस के ऊपर काम करती हैं। एक ये कार्बोवेज है, दूसरी है लाइकोपोडियम, तीसरी है चाइना। अब तीनों को अलग-अलग तरीके से कैसे प्रयोग करना है ये मैं आपको बता देती हूँ। कार्बोवेज आपको प्रयोग करनी है जब आपको गैस ऊपर के साइड ऑफ पार्ट में, लाइक जैसे एपिगैस्ट्रिक रीजन या पेट का ऊपरी हिस्सा, उसमें गैस बंधी सी लगती हो तो आपको कार्बोवेज प्रयोग करनी है। लाइकोपोडियम आपको प्रयोग करनी है जब आपको गैस का एक्युमुलेशन आपके लोअर एब्डोमिनल एरिया माने कि नीचे की तरफ पेट में गैस बंधी सी लगती हो तो आपको लाइकोपोडियम का प्रयोग करना है। एंड चाइना जब आपको पूरे ही पेट में गैस बंधी सी लगती हो और आपका पेट बहुत तना तना सा लगता हो, उस परिस्थिति में आपको चाइना का प्रयोग करना है, चाइना ऑफिसिनेलिस मेडिसिन। तो ये तीन बेस्ट homeopathic medicine मानी गई हैं आपके गैस की परेशानी के लिए। अब गैस बनने के पीछे का रीज़न कुछ भी आपके हो सकता है। आपने ऐसा कुछ फैटी ऑयली फूड खाया है, सॉल्टी एक्सेसिव फूड खाया है, या आप अल्कोहलिक हैं तो आपने किसी वाइन का या फिर ऐसे अल्कोहल का प्रयोग किया जिसके बाद आपको इस तरह की परेशानी हो रही है। कार्बोवेज का प्रयोग करें, ये आपको बहुत ज़्यादा अच्छा रिजल्ट देगी। सिम्टम्स के बारे में जैसे मैंने बताया कि आपको ऐसा लगेगा जैसे आपका पेट बिल्कुल ब्लास्ट कर जाएगा बिकॉज ऑफ द गैस. आपको आराम किस चीज़ से आएगा कि जब आप खट्टी, आपको डकार मुँह से आ रही है, इवन आप गैस रिलीज़ कर रहे हैं उसके बाद आपको बेटर फील हो रहा है, अच्छा महसूस हो रहा है। ये इसका बहुत ही पर्टिकुलर सिम्टम है, बहुत ही पिक्यूलियर सिम्टम है, इसको आप ध्यान रखें तो आप डेफिनेटली कार्बोवेज का प्रयोग कर सकते हैं। और इसके एग्रीवेशन के बारे में भी मैं बता देती हूँ कि अगर आपको लेटने से आपकी जो गैस की परिस्थिति है और ख़राब हो रही है और बढ़ रही है, साथ ही कुछ भी थोड़ा सा खाने के बाद ही आपको गैस और ज़्यादा बनने लग रही है, तो carbo veg is the only medicine for you. आप उसको आँख मूंद के प्रयोग करें, ये बहुत अच्छा काम करेगी। इसके अलावा दोस्तों एक डायरिया के केस में बहुत अच्छी काम करती है। डायरिया स्पेशली अगर ओल्ड एज ग्रुप के में हो रहा है, बुज़ुर्गों में देखने को मिल रहा है और पेनलेस डायरिया हो, कुछ पेट में दर्द ना हो, आपको मोशन शुरू हो जाता हो, और मोशन एंड कॉन्स्टिपेशन बहुत कॉमन देखा गया कि अल्टरनेट आता है। कुछ बुज़ुर्गों में आपने बहुत कॉमनली देखा होगा, कभी उनको कॉन्स्टिपेशन होने लगता है, कभी उनको लूज मोशन होने लग जाता है। लूज मोशन विदाउट पेन, और जो मोशन है वो इनवॉलेंट्री पास होगा, बहुत स्मेली मोशन होगा, पेट में गैस बनी सी लगेगी, उनको बहुत ज़्यादा डकार आएगी और पेशेंट बहुत ज़्यादा वीक और लिथार्जिक फील करेगा। इवन कॉलरा के केस में भी जो कार्बोवेज है, अगर आपका शरीर बहुत ठंडा पड़ रहा है बिकॉज आपने बहुत ज़्यादा मोशन पास किया है, बॉडी बहुत ज़्यादा वीक हो रही है, लिथार्जिक हो रही है, वाइटलिटी आपकी बॉडी की कम हो रही है, कार्बोवेज का प्रयोग करें दोस्तों, ये बहुत ही अच्छा एक्शन देती है। कॉलरा के केस में भी, नॉर्मल डायरिया केस में भी। कॉलरा का केस आप यंग से लेकर बच्चों से लेकर बुज़ुर्गों में किसी में भी हो रहा है और अगर बहुत ज़्यादा वीक हो रहा है पेशेंट, आप उनको कार्बोवेज डेफिनेटली ट्राई कराएं, ये बहुत ही अच्छा ऑप्शन है।
नेक्स्ट दोस्तों ये बहुत अच्छी काम करती है रेस्पिरेटरी एरिया में। रेस्पिरेटरी एरिया में अगर उन लोगों में जिनमें जिनकी इम्यूनिटी बहुत ज़्यादा पुअर है और जिनका निमोनिया बहुत ज़्यादा नेग्लेक्टेड स्टेज में रहा हो, आपने निमोनिया था पूरी तरह से ठीक ना हुआ हो और ये कॉम्प्लिकेशन अगर बढ़ी रह गई हो, उनमें कार्बोवेज बहुत अच्छी काम करती है। करेक्टर जो करेक्टरिस्टिक जो आपको सिम्टम मिलेंगे खफ कफ के या खांसी के, उसमें आपको टिंगलिंग सेंसेशन आपको एक गले में लगेगा कि गले में आपको कुछ अजीब सा टिंगलिंग सेंसेशन हो रहा है, विच इज़ प्रोवोकिंग कफ, खांसी को प्रोवोक करेगा और पेशेंट में एक जो है वीजिंग साउंड दिखेगी, चेस्ट में आपको म्यूकस भरा सा लगेगा, रेटलिंग साउंड लगेगी और जो परेशानी है आपकी शाम में बहुत ज़्यादा बढ़ती सी महसूस हो, शाम होते होते परेशानी और बढ़ने लग जाए, आपको ओपन एयर में और कॉम्प्लिकेशन बढ़ने लग जाए, कार्बोवेज बहुत अच्छा काम करती है। इसके साथ साथ दोस्तों अगर आपको जो बेटर है, आप जो पेशेंट है बहुत ज़्यादा लिथार्जी हो रहा है, वीक हो रहा है, इसीलिए कार्बोवेज को कोविड कोविड पेशेंट्स को दिया गया था, क्योंकि उनको जो कोविड पेशेंट्स हैं उनमें निमोनिया डेवलप हो रहा था बिकॉज ऑफ द कोविड और वो अच्छे से ट्रीट ना होने की वजह से जो कॉम्प्लिकेशन कर रहा था, बिकॉज ऑफ दोज सिम्टम्स हम लोग उस टाइम पर कार्बोवेज रिकमेंड कर रहे थे। पेशेंट को बहुत ज़्यादा जो अगर रिलीफ मैं बताऊँ तो अगर आप उसको कंटिन्यू फ़ैन कर रहे हैं, पंखे में रख रहे हैं तो वो थोड़ा बेटर महसूस कर रहा है, लेकिन ओपन एयर में शाम में उसकी परेशानी और बढ़ती जा रही है, कार्बोवेज बहुत अच्छी काम करती है। नेक्स्ट दोस्तों ये हेमरेजिक कंडीशन में बहुत अच्छी काम करती है। जो कार्बोवेज है एक बहुत ही अच्छी मेडिसिन है पैसिव हेमरेजिक कंडीशन में, जहाँ पे कंटिन्यू ऊजिंग ऑफ ब्लड चलता रहता है जो डार्क कलर का, स्पेशली जो वीनस ब्लड है उसमें बहुत अच्छा, वीनस ब्लड हेमरेज में बहुत अच्छा काम करता है, जहाँ पे जो continue oozing of dark colour का ब्लड है और लगातार हल्का हल्का आता रहता है, एक्सेप्ट जो आपके नोज़ ब्लीडिंग है, क्योंकि जो नोज़ से ब्लीडिंग आ रही है वो ब्राइट रेड कलर की होती है। इस केस में आप कार्बोवेज का प्रयोग करेंगे, लेकिन यहाँ पे जो ब्लड का करेक्टरिस्टिक है वो डार्कर ना होके ब्राइट रेड कलर का होगा। बाकी और भी जितने हेमरेजिक कंडीशन है, चाहे वो मोशन में आ रहा है ब्लड, चाहे आपको अल्सरेशन कंडीशन है, किसी भी तरह का अगर ब्लड लॉस है जो डार्क कलर का हो और कंटिन्यू ऊजिंग हो, और ऊजिंग वाला ब्लड आपको जो इंटेस्टाइनल अल्सरेशन है या कोलाइटिस में अल्सरेटिव कोलाइटिस है, पेप्टिक अल्सर है, डिओडिनल अल्सर है, इन सारे केसेस में आपको लगातार हल्का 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 ब्लड दिख रहा है, तो उस केसेस में भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको बाकी के और जो करेक्टरिस्टिक सिम्टम्स है मैच कर रहे हैं, आप डेफिनेटली कार्बोवेज का प्रयोग करेंगे, ये बहुत ही अच्छा काम करती है। तो ये कुछ ऐसे पॉइंट्स हैं दोस्तों जिनके बेसिस पे कार्बोवेज का सिलेक्शन आप कर सकते हैं। अगर आप मेडिसिन सिलेक्शन के बारे में पूछ रहे हैं तो आप बेस्ट है कि आप थर्टी पोटेंसी से शुरू करें, क्योंकि thirty is the most safest potency कि जो कोई भी खुद से प्रिपेयर लाइक इंटेक कर सकता है और उससे कोई आपको एग्रीवेशंस नहीं आएंगे।
थर्टी पोटेंसी का प्रयोग आपको दो बूंद दिन में तीन बार सुबह दोपहर शाम डायरेक्ट ज़बान पे लेनी है। अगर डायरेक्ट ज़बान पे लेने में दिक्कत है एक चम्मच पानी में डाल के ले सकते हैं। अगर बहुत क्रॉनिकली अफेक्टेड हैं तो आप इसका पंद्रह दिन से मैक्सिमम वन मंथ तक प्रयोग करें और अगर एक्यूट कंडीशन में आपको कोई दिक्कत आई है तो आप इसका वन वीक तक के प्रयोग करके आप इसको बंद कर सकते हैं। 200 पोटेंसी का भी आप प्रयोग कर सकते हैं, बट अगर आपके माइंड के सिम्टम्स मिल रहे हैं या जो बहुत ही करेक्टरिस्टिक सिम्टम्स मैंने बोले हैं वो आपको मैच कर रहे हैं तो 200 पोटेंसी को आप दो बूंद सुबह में लें, इस बहुत ही अच्छा काम करती है और मैक्सिमम वन वीक से टेन डेज़ तक आप ले सकते हैं। अगर एक्सटेंडेड कंडीशन में दी जा रही है तो वो किसी डॉक्टर की एक्सपर्ट की एडवाइस के साथ ही लें, सेल्फ मेडिकेशन पे बिल्कुल ना लें। वन एम पोटेंसी मैं यूजुअली लेने के लिए आप लोग को मना करूँगी क्योंकि ये डीप एक्टिंग मेडिसिन है, तो जब डॉक्टर सेलेक्ट कर रहे हैं आपकी carbo veg 1m तो ही इसका प्रयोग करें, खुद से इसका प्रयोग वन एम पोटेंसी में बिल्कुल ना करें। तो दोस्तों बस आज के लिए इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो इसको लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें ताकि वो भी इन सिम्टम्स के बेसिस पे मेडिसिन लेकर अपने आप को ठीक रख सकते हैं, अपनी फैमिली को ठीक रख सकते हैं। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। दोस्तों मिलती हूँ इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के साथ, तब तक के लिए thank you so much, stay safe and healthy.